How to fix Vivo Y30 back button not working problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि वीवो के फ़ोन पे यदि आपका जो बैक बटन है वो काम नहीं कर रहा है तो कैसे करके आप जो है इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। आज मैं आप लोगों को इसका सॉल्यूशन देने वाला हूँ। ठीक है, क्या-क्या सॉल्यूशन आपको करना है और यहाँ पर दोस्तों क्या-क्या फीचर्स भी आपको मिल जाते हैं बैक बटन के रिगार्डिंग पर, मैं आपको वो भी शो करके बता देता हूँ ताकि आपके लिए जो है और भी ज़्यादा आसानी यहाँ पर हो जाए। ठीक है, तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखें। यदि आपको यहाँ पर प्रॉब्लम जो है उसको सॉल्व करना है तो पूरा ज़रूर देख लीजिएगा। और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेक श्योर कि आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही साथ दोस्तों यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं उसके लिए हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक दे रखा है, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। और सबसे पहले तो दोस्तों हम यहाँ पर जाते हैं अपने मोबाइल के सेटिंग पर। ठीक है, बैक बटन यदि काम नहीं कर रहा है आपका तो दोस्तों आप यहाँ पर मोबाइल को रिस्टार्ट करके एक बार देख सकते हैं। कभी तब कभी, अ, यहाँ पर दोस्तों क्या हो जाते हैं, मोबाइल हमारा जो है स्टक हो जाते हैं। ठीक है, उसके बाद दोस्तों बैक बटन काम करना बंद कर देते हैं। तो आप दोस्तों एक बार डिवाइस को रिस्टार्ट करके देखिए। ठीक है, रिस्टार्ट करने से प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो अच्छी बात है, नहीं हो रहा है तो दोस्तों आप यहाँ पे जाइए स्क्रॉल डाउन करके नीचे रैम एंड स्टोरेज स्पेस पर, उसके बाद क्लीन अप स्टोरेज स्पेस पर जाइए। यहाँ पर दोस्तों आपका जो ट्रेस है उसको क्लीन अप कीजिए। <clears throat> ठीक है, कभी-कभी दोस्तों ओवरलोडेड ट्रेस के वजह से भी ये प्रॉब्लम हो जाते हैं, आपका जंक फाइल्स, कैश, तो उसको क्लीन अप कर दीजिए। क्लीन अप करने के बाद दोस्तों आप एक बार डिवाइस को रिस्टार्ट कर लीजिए। ठीक है, उसके बाद दोस्तों चेक करके देखिए बैक बटन काम करे या नहीं कर रहा है। काम कर रहा है अभी तो अच्छी बात है, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। बाई एनी चांस दोबारा से प्रॉब्लम आ रहा है तो दोस्तों आप जाइए एप्लीकेशन एंड परमिशन पे, ऐप मैनेजर को ओपन कीजिए। ऐप मैनेजर ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे सिस्टम यूआई पर आपको चले जाना है। ठीक है, या तो फिर सिस्टम लॉन्चर। तो चलिए नीचे में हम जाते हैं सिस्टम लॉन्चर पे। तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं ये रहा। तो सिस्टम लॉन्चर पे जाके दोस्तों हमें इसको कर देना है फोर्स स्टॉप। उसके बाद दोस्तों इंटरनल स्टोरेज पर जाके क्लियर डेटा पर क्लिक करके ओके कर देना है। तो इसको ओके करने के बाद आप यहाँ पर सिंपली बैक कीजिए। बैक करने के बाद दोस्तों मोबाइल को रिस्टार्ट करके देखिए, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, साथ ही साथ दोस्तों आपका डिवाइस सॉफ्टवेयर एरिया अपडेट नहीं है, सिस्टम अपडेट पर जाके डिवाइस सॉफ्टवेयर को भी अपडेट जरूर करें, क्योंकि दोस्तों सिस्टम अपडेट यदि नहीं रहोगे तो भी आपको इस तरह का प्रॉब्लम आते रहेगा। सिस्टम को भी अपडेट यहाँ पर ज़रूर करें और आपका जो प्रॉब्लम है इससे भी फिक्स हो जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों आप यहाँ पर मोबाइल को जो है रिस-, अ, रीसेट करके भी फिक्स कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों आपका बैकअप एंड रीसेट है, इरेज ऑल डेटा करके आप फिक्स कर सकते हैं प्रॉब्लम को, ठीक है। तो ये भी आप यहाँ पर अपना सकते हैं और इन सब के बाद आपका जो बैक बटन का प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। Thanks for watching.